वो है ग्रेट लीडर, आ गया वो आ गया, ग्रेट लीडर कानशी राम ग्रेट लीडर कानशी राम राजनीती में किया कमाल, चलता है शेरों की चाल, जो सदियों से थे कंगाल किया उसी ने माला माल दोंगी सरकारों को वो सबक सिकाता है, राजनीती की दुनिया में तूफान लाता है अरे ऐसा लीडर है जो सोती कौम जगाता है अरे एक नोट और एक बोट का पाड़ पड़ाता है जो जखमों पे मरहम लगाए अधीकार सब को दिलवाए सच बोला हो कर निगर वो कहलाया दा ग्रेट लीडर दा ग्रेट लीडर नमस्कार नेशनल इंडिया निउज देख रहे हैं आप और मैं सुसील कुमार दा ग्रेट लीडर कासी राम फिल्म का आज रिलीस हुई है आज दिसंबर आज तारीक है जो की काफी टाइम से हम जिसकी चर्चा सुन रहे थे मेरे साथ में फिल्म के डारेक्टर अर्जुन सिंग मौर्या मौजूद हैं हम उनसे बात करेंगे फिल्म के बारे में क्यों उन्होंने ये फिल्म बनाई कहां से ये आईडिया आया मानेवर कासी राम के बारे में ही आखिर क्यों फिल्म बनाई और क्या कि इस film के बनाते वक्त क्या दिक्कतों का क्या चुनोतियों का सामना करना पड़ा और किस तरीके से आज वो इस मुकाम पर इस मुकंबल इस्तिथी में आये कि उन्होंने फिल्म रिलिस की आज एक रिस कॉन्फेंस यहाँ पर बेठाई गई है स्वागते सर आपका नेशनल इंडे नियूज में अर्जुन सिंग सबसे पहला मेरा सवाल यही है कि दा ग्रेट लीडर कासी राम यही इनहीं के उपर क्यों आपने फिल्म बनाई यह बहुजन आइकन है और इनसे लाखों करोड़ों बहुजन युगाओं को प्रेणा लेनी चाहिए और यह फिल्म बनाने का उद्देश ही यह है कि जादा से जादा बहुजन समाज संसद पर कपजा करे उन्होंने जो मार्क दिखाया राजनीति का उसमें अजब से मानवर स से पहले लोग टिकेट बगरा चुना बगरा नहीं लड़ने देते थे तो मुझे लगा कि मानवर साब के उपर जो फिल्म है वो हम लोगों को युवाओं को दिखाएंगे तो जो केडर है उनका वो आसानी होगी उनके बारे में जानने की और यूथ जो है न वो अभी किता खाएंगे अजिए कर नाम नहीं आएगा कभी के अर्जुन लिख के आएगा नहीं आएगा फेस आएगा तो अमारा दिमाग इनसान का दिमाग जो है पिचर में सोचता है इसलिए को बनाने कर सकते है जबसे बिस बार पढ़ें एक बार मैं फिल्म देखके जितना उसको आ Background पॉलिटिकल के बाद तो लोगों को मोशली पता है मनबर साब के बारे में लेकिन उससे पहले कि जमीन लेविल पर उन्होंने काम किया है वो हमने इस फिल्म में दिखाया है और इस फिल्म को बच्पन से लेके 84 तक जब स्तापना हुई थी पार्टी कि उस समय तक हमने इसको है और उसके बाद अगर रिस्पॉंस अच्छा मिला तो पार्ट टू बनाएंगे जिसमें मनबर साब जब तक हमारे बीच में थे 2006 तक वह कहानी दिखानी कोशिस करेंगे किस तरीके कि आपको इस फिल्म को बनाते वक्त चुनोतियों का सामना करना पड़ा और क्या-क्या व आपको उस बारे में ज्यादा पता नहीं लेकिन आप अगर पागल पंती की अदों से पार कर जाते हैं जैसे मानबर साब ने अपने वासड़ों में खाया कि लोग तुम्हें दवाने की कोशिस करेंगे धमगाने की कोशिस करेंगे गमार कहेंगे मजाक बनाएंगे लेकिन अब ना पागल के अधा को पार कर जाना है और जिस दिन तुम पागल पण की अधा कर गए उस दिन अपना काम कर लोगे और देश को कुछ अच्छा मेसेज दोगे, कुछ देश के लिए बहुजन युवाओं के लिए कुछ अच्छा करके जाओगे, तो लोग स्टार्टिंग में बोलते थे कि यार एक सादर नसा बच्चा 20-20 साल, 23 साल गलड़ा है, वो कैसे करेगा, कुछ लोग तो यह सोचते थ हम एल्प की बात करते थे, फाइनेंसर की बात करते थे, तो यह बोलते थे कि पैसा पैसा खाके न चला जाए, तो यह जो टीस थी ना, वो हम एक बीच में आके परिशानियों की बज़े से नहीं कर पा रहे तेरे लिज, लेकिन कहीं ने कहीं वो जो लोगों ने बोला है, व वो हमारे जहन में आ रहा था, और उनी की बज़े से हम आज पूरा कंप्लीट कर पाएं, अगर वो ऐसा नहीं बोलते, चिनोतियां नहीं देते, तो साइध हम नहीं करते कंप्लीट, क्योंकि उन्होंने फिर कुश्चन मार्क करना इशाट कर दिया, कि अरे नहीं कर पाओग मेरे साथ थी, तो आज ही प्रिस कोंप्रेंस करने के बाद है ना, वो जितनी भी थकान होई थी, वो खतम हो चुकी, पांच्छा साल की जो थकान थी, वो आज खतम हो चुकी है, मतलब अब अब ओडियन्स और ये बहुजन इवां पर डिपेंड करता है, कि वो हमें आगे के ये कितना मॉटिवेट करते हैं, कितना सपोर्ट करते हैं, जी, आपको कुछ जमीन भी अपनी बेचनी पड़ी थी, इस फिल्म में इस तरह की, बेकना और ये सारी चीज़ें मैं सेंपथी के लिए नहीं बोल रहा, लेकिन कहीं ने कहीं अगर किसी ने मुझ से पूछ लिया जैसे ब्रोधी मीडिया ने किसी ने पूछ लिया, कितना पैसा कहां से आया, कहां से आया तना पैसा, कहीं से चोरी गोरी तो नहीं की, तो इसलिए वो बताना तो जरूरी है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं, जिनको लगता है कि सिंपती गेन करने के लिए रहा, यासा सब पार्टी, बामसेफ और उसके बाद बहुजन समाज पार्टी और बहुजन समाज पार्टी जो की चार बार उई-उ-पी में सासन में रही, तो ऐसे में ये जरूरी हो जाता है, कि क्या आपको किसी पॉलिटिकल नेता, बहुजन समाज पार्टी के किसी नेता ने आपको फा होट बड़ी बात किसी बुझरुक अमारे दादा वगेरा पुराने लोग कहा करते थे के नेता कभी न देता अगहे छान Кाम होता देने का नहीं देने का काम है बहुजन समाज के जो जमीनी इस तरह पर है और श proces लोग मुझे पहले आजीब सा लगता था जब मैंने काम किया यह तो ने था नेतां writing ने तो कसी ने कोई सपूर्ट नहीं किया और अां मों अभूट सपूर्ट के लिए वह सब लोगों के पास गए ऐसा कोई नी छोड़ा जो बोले यार कि मेरे पास आते तो मैं कि हम लोगों ने बोला कि आप इस पार्टी से या सहाब की बज़े से आज इतने बड़े नेता बने हो पांच अजार रुपे तो हमें सपोर्ट करी सकते हो जिसके बदले हम आपका स्क्रीन पर नाम देंगे इस सपोर्ट किया है तो नेता को कहीं कुछ देता नहीं है ठीक है एक अगला सवाल मेरा यह है आपने अभी जिक्र किया कि अगली फिल्म भी लेका आएंगे तो क्या इसके बाद कोई और वी फिल्म लाने कि अगली फिल्म के हमारे सम्मानी बड़े भाई जीतेंदर बिसारी जी जन्होंने स्टोरी कंप्रीट कर चुके हम लोग लगवग मेरा फाइनल कोश्चन आपसे यह है कि क्या आप संदेश देना चाहेंगे क्या अपील करना चाहेंगे जादा से जादा से जादा सोसल साइट सपर यूट्यूब फर यूवड़ा हुआ है क्योंकि हमारे आज भी खेत गाउं में जो लोग हैं वह स्पार्टफोन कम यूज कर पाते हैं लेकिन उनके बेटे और उनके जो बच्चे हैं भाई हैं वो यूज करते हैं तो मुझे लगता है कि जादा से जादा खुद भी देखें अपने परिवार को दिखाएं अपनी मा बहन सब को दिखाएं क्योंकि यह मूवी यह मसाला मूवी नहीं है यह एक मॉटिवेट मूवी की थी उसको देखने के बाद लोग अगर राजनीती या किसी विसे में जहां जिस इस तरफे काम कर रहे हैं न वहां उनको पेड़ना मिलेगी अगर लोग बोलते हैं कि मानवर्ण साब क्यों चुना आपने फिल्म करने के लिए मुझे लगता है कि इससे पहले हम गलती से को कोई और चुनली होते तो वह कंप्लीट नहीं होती क्योंकि इनकी स्टोरी अम कर रहे हैं अब जहां भी अतास होते थे इस्टोरी आगे बढ़ाते थे तो वह इस्टोरी मोटिवेट करती थी कि तो मैं बैटने नहीं दूँगा मैं साब बोलते थे कि जो खुजली समाज तो हमारे साथ ये थे अरजुन सिंग जिन से हमने बात की दा ग्रेट लीडर कासी राम जो फिल्म लेके आए हैं डारेक्टर है उस फिल्म के महत्पूर्ण बात जो हमने कहीं न कहीं इसकी निकल के आ रही है कि फिल्म को जिस नेता को हमारे यहां बोजन समाज पार्टी में आइकन के तोर पर उसके बैनर पर उसका फोटो दिया जाता है लेकिन उसने किसी भी तरह की फाइनल सपोर्ट नहीं की एक बहुत कम उम्र में एक फिल्म बनाना पहली बार इनका एक्सपिरियंस है यह अपने आप में एक बड़ी बात है वीडियो जनरिस आकिल रजा के अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और ताज अबडेट पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें